हेलो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। कुछ ही दिन में CITS के exam शुरू होने वाले हैं और ये जो पीडीएफ है ये हमने BHARAT SKILL से लिया है। BHARAT SKILL पे आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा और इसके आंसर्स भी मिल जाएंगे। लेकिन हम इस पीडीएफ के पूरे कॉन्सेप्ट को डिटेल में एक्सप्लेन करने वाले हैं आज। इस पीडीएफ की डिमांड हमारे nsti चेन्नई से एक फ्रेंड ने की थी, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके, तो फ्रेंड्स आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, ये एक, एक इक्वेशन है, ठीक है, एक एक्सप्रेशन कह सकते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है 2.5 point five into one point five plus two point five upon eighteen. Friends मैंने कुछ ही दिन पहले आपको बॉडमास पढ़ाया है, ठीक है। बॉडमास में bracket of division, multiplication, addition और सब्सट्रैक्शन, राइट। तो यहाँ पे ब्रैकेट तो है नहीं, ऑफ भी नहीं है, इसके बाद बचा क्या, ये फ्रेंड्स हमारा डिवीज़न है, ठीक है। उसके बाद पहले हम डिवीज़न करेंगे फिर मल्टीप्लिकेशन करेंगे। तो फ्रेंड्स मैं इसको आ, करने की एक स्मार्ट ट्रिक आपको बताती हूँ। ऐसा नहीं है आप 2.5 अपॉन 18 को डिवाइड नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन देखिए आपको ये करना नहीं पड़ेगा और ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। ऐसा कैसे? बस आप तो जानते ही हैं एक बटे दो जो होता है उसका मतलब होता है 0.5, ठीक है। एक बटे चार जो होता है उसका मतलब होता है 0.25। इसका मतलब ये है कि जब भी अंश जो होता है, ऊपर वाले को अंश बोलते हैं और नीचे वाले को हर बोलते हैं, जब भी हर बड़ा होता है और अंश छोटा होता है तो डिवीज़न हमेशा एक से कम आता है, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे है। तो देखिए यहाँ पे अंश जो है वो 2.5 है, जबकि हर की जो वैल्यू है वो 18 है, मतलब हर बड़ा है अंश छोटा है, तो इसकी वैल्यू कुछ भी आएगी फ्रेंड्स वो एक से कम आएगी, मतलब इस पूरे की वैल्यू कुछ भी आएगी वो लेस देन वन आएगी, एक से कम होगी। और आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख रहे हैं 45, 37, 52, 75, मतलब ऑप्शन में कितना अच्छा खासा डिफरेंस है, ठीक है। तो जब ऑप्शन में इतना इतना डिफरेंस होता है, इतना बड़ा बड़ा डिफरेंस होता है, तो ज़रूरी नहीं है कि हम एग्जैक्ट वैल्यू कैलकुलेट करें, ठीक है। तो इस डिवीज़न को हम मान रहे हैं कि कुछ भी आएगा एक से कम आएगा। अब हम इसका गुणा कर लेते हैं, पच्चीस गुणे एक दशमलव पाँच का, तो पच्चीस से कम पच्चीस और पॉइंट five से ये आ जाएगा थर्टी सेवन पॉइंट five. यहाँ पे थर्टी सेवन पॉइंट five है प्लस कुछ भी है एक से कम, मान लीजिए वैसे तो ये पॉइंट वन के लगभग आएगा, लेकिन आप इसको पॉइंट नाइन भी मानेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, इवन आप इसको एक भी मान लीजिए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि जो आपका आंसर है वो थर्टी सेवन पॉइंट यहाँ से पॉइंट सिक्स आ रहा है, ठीक है। अगर आप इसको ए, एक भी मान लेंगे तो भी ये थर्टी एट ही रह जाएगा, मतलब नियरेस्ट टू दिस वन रहेगा, मतलब इसका आंसर फ्रेंड्स ये हो जाएगा। ओके, मैंने आपको यहाँ पे बताया है कि इसको हमें डिवाइड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये इसका वैल्यू पॉइंट एक से तो कम ही आएगा। और आप ये देख सकते हैं कि ये पॉइंट आधा से भी कम है, क्योंकि 2.5 से बहुत बड़ा होता है 18, मतलब इसकी वैल्यू अच्छी खासी कम आने वाली है, लगभग पॉइंट वन या पॉइंट टू आनी चाहिए। तो इस तरह से आप डायरेक्टली इसको कर सकते हैं, यहाँ पे आपको भाग देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फ्रेंड्स मैं सारे ही क्वेश्चन में इसी तरह से कॉन्सेप्ट अच्छे से एक्सप्लेन करके आपको क्वेश्चन बताऊंगी, तो आप लास्ट तक वीडियो में हमारे साथ बने रहिए। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन science का है। देखिए, जब इस तरह से ये सिंपल एक मैकेनिज्म दिया हुआ है, इसमें डिग्री ऑफ फ्रीडम पूछा गया है, डिग्री ऑफ फ्रीडम पूछा गया है, तो इसमें आपको लिंक और ज्वाइंट फाइंड आउट करने होते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे बताती हूँ कि लिंक क्या होते हैं और ज्वाइंट क्या होते हैं। फ्रेंड्स देखिए, जैसे ये मान लीजिए आपका हाथ है, ठीक है, ये आपके हाथ जैसा दिख नहीं रहा है, लेकिन मान लीजिए आपका हाथ है, यहाँ पे आपका ये कोहनी है, ठीक है। तो ये जो कोहनी है एक ज्वाइंट होता है, आप यहाँ से अपने हाथ को ऊपर नीचे ऐसे ऐसे कर सकते हैं, तो इसको ज्वाइंट बोलते हैं। ये हिंज ज्वाइंट है, राइट, क्योंकि आप यहाँ से अपना हाथ ऊपर नीचे कर सकते हैं। और ये जो हाथ के ये है, हड्डी है, इसको हम लिंक बोलते हैं, मतलब यहाँ पे एक सीधा स्ट्रेट लाइन है। तो इस तरह से जो मैकेनिज्म होते हैं इस उसमें लिंक और ज्वाइंट होते हैं, ठीक है। तो इसमें पहले हमें लिंक और ज्वाइंट काउंट करना है, उसके बाद ही हम ये पता लगा पाएंगे कि इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना है। तो आइए लिंक और ज्वाइंट को फाइंड आउट करते हैं। फ्रेंड्स देखिए, ये फिक्स्ड लिंक है, ये जो है ये चाहे फ्रेंड्स ऐसा बना रहे इस तरह से, इस पर दो लिंक ऐसे ऐसे लगे हों, या फिर ये इस तरह से अलग अलग बना रहे हैं, इसको हम हमेशा एक ही लिंक काउंट करते हैं। इसको ध्यान रखना है आपको कि इसको हम दो लिंक नहीं काउंट करते हैं। इसका मतलब अर्थ होता है, मतलब ज़मीनी है, तो यहाँ पे ऊपर है या नीचे है उससे हमें फ़र्क नहीं पड़ता, आप इसको एक ही मान के चलिए, आप इसको अर्थ ही समझ के चलिए, ठीक है। तो ये हमारा, आइए लिंक कंसिडर करते हैं। ये हमारा पहला लिंक हो गया, ये फ्रेंड्स देख रहे हैं यहाँ पे एक रॉड है, ये दूसरा लिंक हो गया, ये हमारा तीसरा लिंक हो गया और ये हमारा चौथा लिंक हो गया। आपको बिल्कुल सही सही लिंक और ज्वाइंट को काउंट करने हैं। ये देखिए यहाँ पे एक हिंज ज्वाइंट है, ये पहला ज्वाइंट है, ये दूसरा ज्वाइंट है, ये तीसरा ज्वाइंट है और फ्रेंड्स ये चौथा ज्वाइंट है। ओके, इसको हम लिंक तो एक ही बार कंसीडर करेंगे, लेकिन ज्वाइंट फ्रेंड्स हम दो बार कंसीडर करेंगे। ओके, सॉरी थोड़ा वीडियो ऐसा हो रहा। ओके, तो अब डिग्री ऑफ फ्रीडम का फॉर्मूला होता है N equals to three L for link minus one minus two J. Okay, तो देखिए थ्री, यहाँ पे लिंक की संख्या कितनी है, एक दो तीन चार। ओके, चार माइनस एक माइनस टी, ज्वाइंट्स कितने हैं, ज्वाइंट्स भी चार हैं, तो टू इंटू फोर मतलब ये हो जाएगा तीन त्रिक की नौ माइनस आठ, इसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम हो जाएगी वन, मतलब ये आंसर सही है। आपको लिंक और ज्वाइंट सही सही से काउंट करने हैं, उसके बाद डिग्री ऑफ फ्रीडम का फॉर्मूला लगा के डिग्री ऑफ फ्रीडम मिल जाएगा। अब फ्रेंड्स देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, find the original price of the goods if the craftsman sells good for rupees four fifty after giving twenty five percent discount. ठीक है, तो आप देखिए, आपने मान लीजिए यहाँ पे एक किताब खरीदी, ठीक है, ये किताब चार सौ की है। अब अगर आपको दुकानदार बोलेगा कि हम इसको पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट दे रहे हैं और आपको ये किताब तीन सौ की पड़ेगी, तो आपको एक चीज़ बहुत ध्यान रखना है कि जो डिस्काउंट होता है, आपको जो छूट मिलती है फ्रेंड्स, वो हमेशा एम आर पी पे होती है। मतलब ये तो आपने मार्केट में देखा ही होगा, राइट, कि जो किताब का प्राइस अगर चार सौ लिखा है तो उसी पे लिखे हुए प्राइस पे छूट मिलती है हमें। तो मतलब जब भी हमें डिस्काउंट मिलेगा वो एम आर पी पे मिलता है। अगर आप ये चीज़ ध्यान रखिए, इसके बाद ये क्वेश्चन आराम से लग जाएगा। इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि जो ओरिजिनल प्राइस था उस पर पच्चीस परसेंट शॉपकीपर ने हमें छूट दी। पच्चीस परसेंट छूट देने के बाद जो है चार सौ पचास रुपये की वो किताब हमें पड़ी, ठीक है। तो इस किताब का जो एक्चुअल प्राइस है वो कितना है? तो देखिए पच्चीस परसेंट डिस्काउंट दिया है। किसी भी चीज़ का एक्चुअल प्राइस जो होता है वो हंड्रेड परसेंट होता है। कुछ भी चीज़ होती है फ्रेंड्स वो हंड्रेड परसेंट होती है। इन्होंने पच्चीस परसेंट की हमें छूट दे दी, मतलब उन्होंने बेचा कितने में? उन्होंने बेचा हमें पचहत्तर परसेंट में। पचहत्तर परसेंट ऑफ एक्स, मतलब मान लीजिए यहाँ पे एक्स क्या है आपकी एम आर पी है। एम आर पी के पचहत्तर परसेंट में बेचा हमें, तो हमने उन्हें चार सौ पचास रुपये दिए। तो अगर उन्होंने हमें पच्चीस परसेंट की छूट नहीं दी होती तो हम उन्हें कितने रुपए देते, ये इस, ये इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो चलिए देखते हैं। चार सौ पचास रुपये हमने तब दिए जब उन्होंने हमें पच्चीस परसेंट की छूट दी है। तो पचहत्तर परसेंट ऑफ एक्स, एक्स क्या है, एम आर पी है, चार सौ पचास रुपये पड़ा है। देखिए यहाँ पे ये रूल लगाएंगे, पचहत्तर परसेंट जो है वो चार सौ पचास रुपये है, तो एक परसेंट कितना होगा, एक परसेंट होगा चार सौ पचास बटे पचहत्तर, ठीक है। और सौ परसेंट कितना होगा फ्रेंड्स, सौ परसेंट होगा चार सौ पचास बटे पचहत्तर गुणे सौ, ये सौ परसेंट होगा। अब पच्चीस त्याई पचहत्तर और पच्चीस चौके सौ, ओके। मैंने ये काटा पीटी भी आपको सिखाई है, आप हमारा वीडियो पिच पुराना देख सकते हैं। ये पंद्रह तिहाई पैंतालीस, यहाँ पे एक सौ पचास, एक सौ पचास गुणे चार मतलब ये छः सौ रुपये आ जाएगा। तो मतलब वो जो किताब का एक्चुअल प्राइस है वो छः सौ रुपये है। छः सौ रुपये की किताब को इन्होंने पच्चीस परसेंट डिस्काउंट पे बेचा था तो चार सौ पचास रुपये का मिला था। अगर वो डिस्काउंट नहीं दिए होते तो वो छः सौ रुपये का हमें बेचते हैं। तो ये, ये क्वेश्चन था और ये इसका सोल्यूशन है फ्रेंड्स। देखिए मैंने कोशिश की है कि मैं आपको वीडियो में सारे कॉन्सेप्ट बताते चलूँ, फिर भी अगर आपको कहीं डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका ज़रूर रिप्लाई करूँगी, ठीक है। आइए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। In the figure which measuring quantity is used to measure the cable. देखिए मैंने आपको यूनिट पढ़ाया है, यूनिट में मैंने आपको पढ़ाया है कि आपको अपने यहाँ से अपने दोस्त के यहाँ के घर जाना है तो आप क्या बोलेंगे, इतने किलोग्राम जाना है, नहीं क्या बोलेंगे, मीटर में जाना है, लंबाई में जाना है, ठीक है। तो अगर आप आ, किसी आ, तार को यहाँ पे किसी आ, तार केबल को मेज़र कर रहे हैं, एक तरीके का तार ही है, तो किस में मेज़र करेंगे, ऑब्वियस सी बात है लंबाई में, किलोग्राम में तो करेंगे नहीं, टाइम तो बोलेंगे नहीं कि ये केबल दो घंटे लंबा है, ऐसा कुछ तो होता नहीं, ठीक है। इलेक्ट्रिक करंट में भी नहीं, तो बचा क्या केबल के लिए फ्रेंड्स, बचा हमारा लंबाई। ये तो बहुत ईजी था, okay. Find the mass of an object if the net force acting on object is 450 newton which accelerate at fifty metre per second square. ठीक है, देखिए एक्सेलरेशन की यूनिट यहाँ पे आप यूनिट भी हर चीज़ की देखते चलिए, तो यहाँ पे फोर्स की यूनिट न्यूटन है, इस तरह से आप यूनिट को हमेशा ध्यान दीजिए। अगर यहाँ पे एम एम होता तो हम इसको चेंज करते, लेकिन बहुत अच्छी बात है कि ये मीटर पर सेकंड स्क्वायर में है, ये न्यूटन में है, मतलब सारी यूनिट ऑलरेडी एस I unit में दी हुई है, तो हम कुछ भी कन्वर्ट नहीं करेंगे।
अब इसमें क्या निकालना है, मास निकालना है। तो पहले सबसे पहले ऐसे लिख लीजिए, मास निकालना है, मास क्वेश्चन मार्क, ठीक है। If the net force acting, force दिया है, फोर्स कितना दिया है, 450 newton, okay, which accelerate, acceleration दिया है 50 metre per second square. Friends Newton law के हिसाब से F equals to M into A होता है। आप ये बिल्कुल याद कर लीजिए, आपको इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस exam में देखने मिलेंगे। हमेशा याद रखिए F equals to M into A, force equal to mass into acceleration, ठीक है। यहाँ पे फोर्स की वैल्यू दी हुई है 450 और मास हमसे पूछा गया है और एक्सेलरेशन की वैल्यू है फ्रेंड्स 50, ठीक है। यहाँ पे जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया और ये पाँच नौ पैंतालीस यहाँ पे नौ बार में कट गया, मतलब जो मास की वैल्यू है वो नाइन के जी, हमेशा यूनिट लिखिए, नाइन के जी जो है वो इसका आंसर हो जाएगा, मतलब ऑप्शन नंबर टू जो है इसका करेक्ट है, ठीक है, नाइन के जी करेक्ट है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ चलते हैं। In a free body diagram two forces, इसको मिटा देती हूँ। In a free body diagram two forces are shown, what will be the acceleration of the ball if the weight of the ball is four K G. देखिए ये डायग्राम भी आपको देख के लग रहा होगा। देखिए ये कोई बॉल है, ठीक है, यहाँ पे आप इस पे मान लीजिए आप यहाँ पे दो लड़के हैं, यहाँ पे आप पाँच न्यूटन से इसको इस तरह से खींच रहे हैं और दूसरा जो है उसको तीन न्यूटन से इस तरह से ढकेल रहा है। मतलब जो ओवरऑल फोर्स होगा वो कितना होगा, इस डायरेक्शन में पाँच न्यूटन का है, इस डायरेक्शन में तीन मीटर का है, तो ओवरऑल जो होगा फ्रेंड्स वो इस डायरेक्शन में दो न्यूटन का होगा, है ना। आप ए, आप एक लोग यहाँ पे यहाँ पे ऐसे खड़े हैं, इसको खींच रहे हैं और दूसरा लोग जो है इसको धक्का दे रहा है, मतलब ओवरऑल तो टू आएगा क्योंकि थ्री इधर को है, तो, सॉरी five इधर को है और थ्री इधर को है, तो five minus three two newton का फोर्स इस डायरेक्शन में एग्जैक्टली पड़ेगा, ठीक है। फ्रेंड्स यहाँ पे लैंग्वेज में थोड़ी सी प्रॉब्लम है, यहाँ पे लिखा है वेट लेकिन यूनिट लिखी है केजी में, ठीक है, जबकि वेट यानी कि भार की यूनिट केजी नहीं होती, बल्कि भार क्या होता है, देखिए मैं यहाँ पे आपको एक कॉन्सेप्ट बताती हूँ। वेट यानी कि भार होता है M into G, mass into acceleration, जिसकी यूनिट न्यूटन होती है, ठीक है। और जो वेट होता है, ये मास जो होता है, द्रव्यमान, जिसको हम द्रव्यमान बोलते हैं, उसकी यूनिट होती है किलोग्राम। तो यहाँ पे लिखा तो वेट है लेकिन यूनिट मास का लिखा है, तो यहाँ पे क्या टर्म्स लिखा है वो मैटर नहीं करता, यूनिट हमेशा मैटर करती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो ये फोर के जी लिखा हुआ है तो हम फोर के जी को ध्यान देंगे, वेट लिखा है उसको हम इग्नोर कर देंगे क्योंकि मास और वेट में अंतर होता है, लेकिन यूनिट हमारे लिए मेन होती है। तो इस क्वेश्चन में हमें क्या पूछा गया है, एक्सेलरेशन पूछा गया है। सेम फार्मूला ऊपर वाला लगाइए, एफ इक्वल्स टू यहाँ पे भी हमने लिख रखा था M into A, M into A, ठीक है। वेट कितना है, दो न्यूटन, एग्जैक्ट वेट कितना है, टू न्यूटन इस डायरेक्शन में, ओके। मास की वैल्यू दी हुई है कितनी, फोर के जी, तो यहाँ पे हम फोर के जी रख लेंगे, फोर के जी इंटू एक्सेलरेशन हमसे पूछा गया है।
ये एन क्या है, न्यूटन है, तो यहाँ से देखिए दो दूना चार होता है, दो मतलब एक्स ये इधर जाएगा तो एक बट्टे में हो जाएगा, ए की वैल्यू हो जाएगी एक बटे दो, यानी कि zero point five metre per second square. इसका मतलब ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट है, point five metre per second square. चलिए अब क्वेश्चन नंबर सात की तरफ चलते हैं। Find the gravitational force between the two object M one and M two separated by distance thirty metre. देखिए आप इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश कीजिए। क्वेश्चन ऐसा कह रहा है कि यहाँ पे एम वन है, यहाँ पे एम टू है, इन दो वस्तुओं के बीच की दूरी कितनी है, बीच की दूरी तीस मीटर है, यहाँ पे दूरी इसकी तीस मीटर है, ठीक है। ये एम वन है और ये एम टू, आप इसको कह लीजिए, इसके बीच की दूरी तीस मीटर है। Having their masses twenty K G and thirty K G. अब फ्रेंड्स इसका मास कितना दिया हुआ है, एक का मास जो है वो बीस किलो है और दूसरे का तीस किलो। जो भी दिया रहता है क्वेश्चन में आप उसको लिखते चलेंगे ना तो आपको क्वेश्चन लगाने में बहुत ही सुविधा रहेगी। बीस के जी और इसका कितना है तीस के जी, ओके। और जी की वैल्यू यहाँ पे six point six seven into ten to power eleven दी हुई है। तो यहाँ पे गुरुत्वाकर्षण बल पूछा गया है, तो गुरुत्वाकर्षण बल का फॉर्मूला होता है, आपको बिल्कुल याद रखना है, F equal to capital G. Friends capital G और स्मॉल जी में अंतर होता है, ठीक है। आ, वो स्मॉल जी जो होता है उसकी वैल्यू कितनी होती है, जनरली होती है nine point eight metre per second square, और ये कैपिटल जी की वैल्यू है जिसकी value six point six seven into ten to power eleven होती है। इसका फॉर्मूला होता है, यहाँ एम वन एम टू लिखिए या कैपिटल एम स्मॉल एम लिखिए, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, अपॉन er स्क्वायर। ये आर क्या है, are to नहीं, सॉरी यहाँ पे er स्क्वायर है, आ, यहाँ पे ये ऐसे er स्क्वायर, ये आर क्या है, दो दोनों के बीच की दूरी है, मतलब इसकी वैल्यू तीस हो जाएगी। तो जी की वैल्यू रख दीजिए six point six seven into ten to power eleven, okay, into M one M two मतलब twenty into thirty divided by R मतलब थर्टी का स्क्वायर। इसको अब हमें सॉल्व करना है। एक थर्टी से देखिए एक थर्टी कैंसिल आउट हो गया, ओके, बचा कितना, ये टेन है, ये ट्वेंटी है, टेन से सॉरी ये टेन टू पावर इलेवन है, ये टेन नहीं है, ये टेन टू पावर इलेवन है, तो ये नहीं कटेगा। यहाँ जीरो से जीरो कैंसिल आउट जरूर हो जाएगा, दो बटे तीन। अब देखिए तीन से सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन को काट सकते हैं, तीन दूना छः दशमलव, फिर से तीन दूना छः और फिर यहाँ पे तीन दूना छः दस बचेगा, तीन त्रिक नौ, ऐसा कुछ आ जाएगा, गुणे दो गुणे टेन टू पावर इलेवन बचा है यहाँ पे अब तक, ये तीन से कट गया है ये, ओके, मतलब ये हो जाएगा four point four four six into ten to power eleven. ये आपका आंसर करेक्ट है, सेवन का ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट है, ओके। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ क्या कह रहा है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर आठ में पोटेंशियल एनर्जी पूछी गई है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं।
जैसा कि दिखाया गया है, इमारत के ऊपर स्थितिज ऊर्जा 70 जूल है। बिंदु ए और बी पर स्थितिज ऊर्जा क्या होगी? यहाँ पे 70 जूल है, यहाँ पे और यहाँ पे स्थितिज ऊर्जा पूछी गई है। स्थितिज ऊर्जा मतलब पोटेंशियल एनर्जी। देखिए, आप एक चीज़ याद रखिए कि पोटेंशियल एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है एम जी और एच, मतलब मास और ये ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन और हाइट। हाइट बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर किसी चीज़ की हाइट ही ज़ीरो हो जाएगी तो मतलब ज़ीरो में आप पाँच का गुणा कीजिए तो भी ये ज़ीरो ही आता है, फिर तो कोई मतलब ही नहीं रह जाएगा। अब देखिए पॉइंट ए और पॉइंट बी कहाँ है? ज़मीन पे है। इनकी कुछ ऊंचाई है क्या ज़मीन से? मुझे तो नहीं दिखाई दे रही, एग्जैक्टली ज़मीन पे है, ठीक है। तो यहाँ पे एच की वैल्यू ज़ीरो है तो इनकी पोटेंशियल एनर्जी भी ज़ीरो हो जाएगी। ओके, अगर ये पॉइंट बी यहाँ पे होता, मान लीजिए ये दो मीटर की ऊंचाई पे होता, तो हम निकालते हैं कि क्या है पोटेंशियल एनर्जी। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे पॉइंट ए और बी तो ज़मीन पे है तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी ज़ीरो होगी, क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला एम जी एच होता है। एच मतलब हाइट या फिर डिस्टेंस कह लीजिए। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो करेक्ट है। In proportional proportionally curve which alphabet described yield point. देखिए ये स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व है फ्रेंड्स, इसको हम कई बार पढ़ चुके हैं। वैसे तो यहाँ पे पॉइंट सी ऑप्शन सही होगा, ये यील्ड पॉइंट होता है, इसको हम लोग यील्ड पॉइंट बोलते हैं। लेकिन पॉइंट ए और बी क्या होते हैं ये भी मैं आपको बताती हूँ। पॉइंट ए जो होता है इसको बोलते हैं इलास्टिक लिमिट, और सॉरी पॉइंट ए को हम लोग बोलते हैं इलास्टिक नहीं फ्रेंड्स, यहाँ पे जो पॉइंट ए होता है उसको हम बोलते हैं proportional limit. Okay, propose proportional limit, और पॉइंट बी को बोलते हैं इलास्टिक लिमिट। तो ऐसा हो सकता है कि हर बार यील्ड पॉइंट ना पूछा जाए, तो ये इलास्टिक लिमिट है, ए प्रोपोर्शनल लिमिट है और सी जो है यील्ड पॉइंट है। आप इसको याद रखिए, सबसे पहले प्रोपोर्शनल लिमिट आता है, उसके बाद इलास्टिक लिमिट आता है, फिर यील्ड पॉइंट आता है। ओके, तो ऑप्शन सी करेक्ट है। हम देखिए क्वेश्चन नंबर टेन क्या है, what will be the velocity ratio of wheel and axle having wheel diameter as 500 mm and axle diameter as 250 mm। मतलब यहाँ पे दो चीज़ों का डायमीटर है और वेलोसिटी रेशियो पूछी गई है। फ्रेंड्स देखिए जो वेलोसिटी रेशियो होता है वो ड्राइवर मतलब ड्राइवर अपॉन ड्रिवन होता है, ऐसा आप यहाँ पे लिख सकते हैं ड्राइवर अपॉन ड्रिवन। ये गियर के केस में भी होता है ड्राइवर अपॉन ड्रिवन। ओके, मतलब वेलोसिटी रेशियो में एन बी, इसको ड्रिवन, ड्राइवर को हम एन बी से बोलते हैं और ड्रिवन को एन ए से बोलते हैं। एन बी क्या होता है कि जो, जो चीज़ ड्राइवर मतलब ड्राइवर जो ट्रक ड्राइवर होता है वो क्या करता है, ट्रक चलाता है, और ड्रिवन मतलब ट्रक चल रही है, ठीक है। जो चीज़ खींची जा रही है वो ड्रिवन है और जो चीज़ मेन पावर सोर्स है वो ड्राइवर है, राइट। एन बी अपॉन में एन ए है। तो फ्रेंड्स आप इसका फॉर्मूला याद कर सकते हैं, वैसे तो आप इसके आंसर से भी इसको पता कर सकते हैं आराम से। देखिए 500 और 250 दिया हुआ है तो आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। 500 में से 250 को अगर भाग देंगे तो 2 आ जाएगा, जो कि करेक्ट आंसर भी है, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं करते हैं हम लोग। चलिए देखते हैं, ये डायमीटर के भी प्रोपोर्शनल होता है एन बी एन ए, तो डायमीटर बी का अपॉन डायमीटर ए का हो जाएगा।
डायमीटर क्या होता है? टू इंटू रेडियस होता है। ओके, डायमीटर यहाँ पे भी टू इंटू रेडियस होगा, यहाँ पे भी है, सॉरी, देखिए टू से टू कैंसिल आउट हो गया, आर बी अपॉन आर ए बचा, मतलब पाँच सौ बटे दो सौ पचास। तो यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे दो आ जाएगा, ऑप्शन टू करेक्ट है, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं। ये फ्री बॉडी डायग्राम यहाँ पे फ्रेंड्स दिया हुआ है। Okay, the direction of net forces पूछ रहा है। देखिए यहाँ पे भी ये सेम चीज़ है, ये एक कोई किताब रखी है या फिर कुछ भी ब्लॉक मान लीजिए आप, यहाँ पे एफ एयर है, फोर्स इधर को 600 न्यूटन लग रहा है और नीचे को ग्रेविटेशनल फोर्स 1200 न्यूटन लग रहा है। अब आप इसको ऐसे ही समझ लीजिए कि आप यहाँ, आप यहाँ पे हैं, इसको खींच रहे हैं और यहाँ पे आपका दोस्त है इस साइड को खींच रहा है, तो ओवरऑल तो ये इस साइड को खींच जाएगा ना, क्योंकि इधर का फोर्स ज़्यादा है, है ना। यहाँ पे केवल 600, यहाँ पे 1200 है। डिफरेंस कितने का है, 600 इधर को एक्स्ट्रा है, ठीक है, 600 इधर को एक्स्ट्रा है, तो मतलब 600 नीचे की ओर इसका आंसर हो जाएगा, 600 न्यूटन डाउन या फिर नीचे की ओर। ओके, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is the percentage of the fraction 85 by 25। वैसे तो 85 अपॉन 25 का परसेंटेज पूछा गया है, तो देखिए क्या होगा, इसको जब डिवाइड करेंगे तो पच्चीस दूना पचास, पच्चीस तिया पचहत्तर, मतलब ये पचहत्तर से भी ज़्यादा है, तो ये थ्री पॉइंट समथिंग आ रहा है, ठीक है। तो इसकी वैल्यू फ्रेंड्स, ये तो FRACTION को केवल इन्होंने चेंज कर दिया है, ठीक है, ये ऑप्शन ही थोड़ा इनकरेक्ट है, थोड़ा क्या पूरा इनकरेक्ट इनकरेक्ट है। देखिए एक बटे चार को जब परसेंटेज में हमें चेंज कर, करना होता है तो हम एक्चुअली इसको सौ से गुणा करते हैं, तब यहाँ पे पच्चीस परसेंट आता है हमारा। ये तो सब लोग जानते हैं कि एक बटे चार पच्चीस परसेंट होता है, तो यहाँ पे भी हम गुणा करते तो हमारा करेक्ट आंसर आता। लेकिन ये जो BHARAT SKILL का पीडीएफ है इसमें ऑप्शंस के हिसाब से 3.4 ही करेक्ट है, क्योंकि इसमें ऑप्शंस ही करेक्ट नहीं है। या फिर यहाँ पे इनको प्रतिशत नहीं लिखना चाहिए था, केवल FRACTION का मान पूछते तब फिर 3.4 करेक्ट हो जाता। परसेंटेज मतलब इसमें 100 का गुणा करना जरूरी होता है। ओके, बट कोई ऑप्शन मैच नहीं करेगा तो यही ठीक है फ्रेंड्स। अब चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर तेरह में हमें क्या करना है, मीडियन ढूंढना है, राइट। यहाँ पे इन इस नंबर का मीडियन ढूंढना है। तो जब भी किसी, मैं एक छोटा सा एग्जांपल देके बताती हूँ, जब भी किसी मीडियन का इस तरह से दो तीन चार का मीडियन निकालना है तो इसका मीडियन तीन हो जाता है। लेकिन अगर क्वेश्चन में एक दो तीन चार, चार डिजिट हो तो यहाँ पे तो तीन थे तो आराम से आपने बता दिया कि बीच वाला होगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे चार है तो इन दोनों के बीच वाला होगा, मतलब इसका टू पॉइंट five होगा। तो बस इसको भी ऐसे ही लगा दीजिए घटते या बढ़ते क्रम में। तो चलिए इसको बढ़ते क्रम में लगाते हैं। यहाँ पे दो, देखिए सबसे छोटा नंबर इसमें से कौन सा है, इसमें फ्रेंड सबसे छोटा नंबर दो है, दो के बाद तीन, तीन के बाद चार, चार के बाद सात, फिर नौ, फिर दस, ओके, फिर ट्वेंटी थ्री, फिर से ट्वेंटी थ्री, जो नंबर दो बार है उसको हम दो बार लिखते हैं, ट्वेंटी एट। कितने नंबर है यहाँ पे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस नंबर है, मतलब एक दो तीन चार पाँच एक साइड पे हो गए, एक दो तीन चार पाँच एक साइड पे हो गए, मतलब नौ और दस के बीच का कोई नंबर मीडियन होगा, तो यहाँ पे नाइन पॉइंट five होगा। तो इसका आंसर टू करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। Find the matrix addition of two into two matrix where. इसमें तो फ्रेंड्स ऑप्शन ही नहीं दिया है, तो इस क्वेश्चन को हम काट देते हैं क्योंकि इसको हम सॉल्व नहीं कर सकते, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं। What will be the power delivered to the circuit if current across forty ohm resistor is two point five M P M. देखिए यहाँ पे करंट दिया हुआ है, क्या क्या दिया हुआ है आप बिल्कुल उसको लिखिए ताकि आप आराम से फॉर्मूला लगा सकें। अगर इस तरह से आपकी लिखने की आदत नहीं है तो बिल्कुल उसको डालनी पड़ेगी आपको। यहाँ यहाँ पे रजिस्टर दिया हुआ है, मतलब आर दिया हुआ है, ओके, चालीस ओम। तो फ्रेंड्स पावर का जो फॉर्मूला होता है वो होता है I square R, okay. I square मतलब two point five square into forty, twenty five का स्क्वायर होता है सिक्स ट्वेंटी five, ये मुझे याद है तो आप इसको याद कर सकते हैं। सिक्स पॉइंट टू five बीच में दशमलव लग जाएगा गुणे चालीस, या फिर आप इसको दो दशमलव पाँच गुणे दो दशमलव पाँच कर दीजिए। अब इसको चार से गुणा कर देते हैं, टू फिफ्टी, राइट, यहाँ पे ये टू फिफ्टी पॉइंट जीरो आ जाएगा। तो फ्रेंड्स जीरो जीरो एक्चुअली, तो यहाँ पे टू फिफ्टी राइट आंसर है, ओके। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन नंबर सोलह है, चूज़ करेक्ट स्टेटमेंट। एक माइक्रोन इक्वल्स टू कितना एम एम और एस आई यूनिट टेम्परेचर की क्या होती है, ये क्वेश्चन है। तो देखिए एक माइक्रोन में ten to power minus six metre होता है या फिर ten to power minus three M M होता है। अब ten to power minus three को हम ऐसे लिखते हैं पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन। अगर आपको कन्फ्यूज़न होता है कि ये point zero zero one ten to power minus three है कि नहीं, तो आप उसको कंफर्म कर सकते हैं। कैसे? देखिए जब पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन में जब एक जीरो इधर जाएगा तो दस आएगा, फिर जब जीरो यहाँ पे आएगा तो सौ आएगा, जब जीरो यहाँ पे आएगा तो हज़ार आ जाएगा, मतलब तीन पावर हट जाएगा, ठीक है। तो इसका point zero zero one M M होता है। और एस आई यूनिट जो होती है वो कैल्विन होती है फ्रेंड्स, तो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन और कैल्विन करेक्ट है, मतलब ये थ्री नंबर करेक्ट है, ओके। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The ratio of the speed of a body when the speed of sound in surrounding medium is called, okay. तो यहाँ पे इसकी speed of speed of body upon speed of sound क्या होता है, तो आप इसको बिल्कुल याद कर लीजिए। Speed of body upon speed of sound होता है मैक नंबर। फ्रेंड्स इसमें कुछ भी समझने वाला नहीं है, यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। ये जैसे कुछ साइंटिस्ट होते हैं, ठीक है, कुछ साइंटिस्ट होते हैं मैक, रिनॉल्ड, ये सब साइंटिस्ट के नाम हैं। जो जिस नंबर को डिफाइन कर देता है वो <laughs> नंबर उसके नाम पे पड़ जाता है। तो उन्होंने बोला कि स्पीड ऑफ बॉडी और स्पीड ऑफ साउंड का साउंड का रेशियो जो है उससे कुछ कॉन्सेप्ट आगे निकल के आते हैं, उससे कुछ चीज़ें डिफाइन होती है कि किस तरह का साउंड कैसा है, ओके। तो इस तरह का जो रेशियो है वो मैक ने डिफाइन किया था, इसलिए इसको मैक नंबर बोलते हैं। रिना रिनॉल्ड ने फ्लूइड मैकेनिक्स में नंबर डिफाइन किए थे, तो उस वो उसमें फ्लूइड मैकेनिक्स में आ जाता है। तो जिस साइंटिस्ट ने जिसको डिफाइन किया है उसके नाम से रिनॉल्ड नंबर, मैक नंबर और भी बहुत सारे नंबर होते हैं। तो यहाँ पे दो और भी हैं, ये दोनों तो फिलहाल साइंटिस्ट के नाम पे नहीं है, नीचे वाले दो, लेकिन ये मैक नंबर साइंटिस्ट के नाम पे है, तो यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट नहीं है जिसको मैं एक्सप्लेन करूँ, ओके।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Error in measurement is defined as instrument reading minus true reading. In reading on an analogue scale comes under classification of. Friends ये ग्रॉस er के अंडर आता है। किसी भी गोलाकार पथ में चलने वाली किसी भी चीज़ को एक केंद्रगामी बल द्वारा कार्य किया जाना चाहिए जो वस्तु का। देखिए ये क्वेश्चन ऐसा है बेसिकली, यहाँ पे ये कोई पत्थर है जो घूम रहा है, ठीक है, तो पत्थर की वेलोसिटी हमेशा इस डायरेक्शन में होती है, यहाँ पे है तो इस डायरेक्शन में, जब यहाँ पे होगा तो फ्रेंड्स इस डायरेक्शन में, ओके। हमेशा इसको टच करते हुए टेंजेंट होती है बिल्कुल वेलोसिटी, और ये जो सेंटर है और ये इसका रेडियस है, तो आप देखेंगे जो वेलोसिटी इसकी इसकी किस डायरेक्शन में है, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में है, तो इसका आंसर परपेंडिकुलर सही है, ओके। चलिए अब आगे चलते हैं। The is the point defining by the geometric centre of the an object. देखिए फ्रेंड्स, अगर ये यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट है, अगर आपको ज्योमेट्रिक सेंटर जो होता है उस सेंट्रॉइड को हम ज्योमेट्रिक सेंटर बोलते हैं, ये भी ध्यान रखने वाली चीज़ है, याद करने वाली चीज़ है। अब सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या होती है, वो मास पे डिपेंड करती है। इसका आंसर फिलहाल सेंट्रॉइड है, ओके, भूलना नहीं है। मैं आपको सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी बता देती हूँ। जैसे मान लीजिए ये इस तरह से कुछ है, तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि इस साइड को ज़्यादा मास है, ठीक है, इस साइड ये भारी है और इस साइड वाला हल्का है, तो इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी यहाँ पे कहीं पे हो जाएगी। सेंटर ऑफ ग्रेविटी मतलब पूरे मास का सेंटर होता है, और सेंट्रॉइड मतलब पूरी ज्योमेट्री का, मतलब जो शेप है ना उसका सेंटर होता है सेंट्रॉइड। देखिए ट्रायंगल का यहाँ पे आ जाएगा, सर्कल का सेंटर में आ जाएगा, जो ज्योमेट्री का सेंटर होता है उसको हम सेंट्रॉइड बोलते ही हैं, ओके। तो इसका ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट है। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी तरफ, ट्वेंटी वन की तरफ। If a force of thirty five newton is required to move a mass of forty five K G on a flat surface at constant velocity. Velocity होती है, वेलोसिटी कांस्टेंट का मतलब ही हो जाता है कि एक्सेलरेशन जीरो है, ठीक है, जहाँ पे वेलोसिटी कांस्टेंट लिखी है वहाँ पे एक्सेलरेशन जीरो हो जाता है, ओके। तो देखिए यहाँ पे एक ऐसा कुछ ब्लॉक है जिसका मास है फोर्टी five के जी दिया हुआ है, यहाँ पे फोर्टी five के जी का मास है, मास है और यहाँ पे फोर्स जो है वो थर्टी five न्यूटन का इधर को लग रहा है, खींचा जा रहा है उसको। Calculate the coefficient of friction. तो फ्रेंड्स कोफिशिएंट ऑफ फ्रैक्शन का फॉर्मूला होता है F equal to mu into N, okay. यहाँ पे फोर्टी five के जी का ये है, तो नीचे की ओर कौन सा फोर्स लगता है, एम इंटू जी लगता है, ठीक है। तो देखिए आप यहाँ पे जी की वैल्यू नाइन पॉइंट एट लेंगे तो आपको बहुत लंबा पड़ेगा, तो आप एक काम कीजिए दस ले लीजिए, ठीक है। तो इस फोर्टी five इंटू टेन हो जाएगा फोर फिफ्टी, और नॉर्मल रिएक्शन की वैल्यू भी फोर फिफ्टी हो जाएगी, क्योंकि जो ऊपर और नीचे बैलेंस होता है ये, क्योंकि ऊपर तो उड़ नहीं रहा है, अगर ऊपर उड़ नहीं रहा है कोई चीज़, इसका मतलब क्या है कि जितना फोर्स ऊपर से लग रहा है उतना फोर्स नीचे से भी लग रहा है, ओके।
तो फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू यहाँ पे इधर को फ्रिक्शन लग रहा है और इधर 35 न्यूटन, यहाँ पे फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू 35 न्यूटन के बराबर ही है। तो यहाँ पे 35 equals to friction coefficient of friction पूछा गया है और एंड नॉर्मल फोर्स की वैल्यू 450 है, ठीक है। अब पाँच से काटिए, पाँच सात पैंतीस और पाँच नवा पैंतालीस नब्बे, मतलब म्यू की वैल्यू हो गई सात बटे नब्बे। अब इसको भाग दीजिए, ये जो ऑप्शन है सात बटे नब्बे फ्रेंड्स, इसको आप डिवाइड करेंगे तो ये लगभग आता है पॉइंट ज़ीरो सेवन सेवन, तो मतलब पॉइंट ज़ीरो सेवन सेवन, तो इसको आप point sorry point zero seven seven आएगा, तो इसको आप पॉइंट ज़ीरो एट लिख सकते हैं, ठीक है। Seven seven point zero seven seven को आप पॉइंट सेवन सेवन नहीं लिख सकते, लेकिन पॉइंट ज़ीरो एट लिख सकते हैं, क्योंकि पॉइंट के बाद एक ज़ीरो होना बहुत ज़रूरी है। ओके, तो इसका आंसर यहाँ से ये हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, which list shows the substance in order of increasing density. ये तो आपको याद ही करना पड़ेगा फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, इसका आंसर है टू, ये सॉरी ये हमारा टू इसका आंसर है। जो किरोसिन है उसका डेंसिटी सबसे कम होता है, फिर वाटर का, फिर ऑक्सीजन का, फिर लेड का। यहाँ पे ऑक्सीजन जो है ना वो लिक्विड फॉर्म में बात किया जा रहा है। लेड तो वैसे भी एक मेटल है, ठीक है। आप डेंसिटी का क्या मतलब होता है फ्रेंड्स, जो चीज़ आप एक किलोग्राम का डब्बा ले लीजिए, ठीक है, ये हमारा एक किलोग्राम का बॉक्स है, किलोग्राम यहाँ पे वाटर है, मान लीजिए एक किलोग्राम वाटर में ये डब्बा भर जाता है, ओके, और एक किलो लोहा जब आप इसमें रखेंगे तो डिब्बा भरेगा नहीं, आधा किलो में, आधा डब्बा में ही लोहा जो है एक किलो लोहा आ जाएगा। मतलब लोहे की डेंसिटी पानी से ज़्यादा होती है। जो जो चीज़ जितना ज़्यादा जगह लेता है, एक किलोग्राम आप सबका लीजिए, जो चीज़ जितना ज़्यादा जगह लेगा उसकी डेंसिटी उतनी ही कम होगी, जो चीज़ कम जगह लेगा उसकी डेंसिटी ज़्यादा होगी। क्योंकि देखिए डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम, मतलब जिसका वॉल्यूम ज़्यादा है उसकी डेंसिटी कम और जिसकी डेंसिटी कम है उसका वॉल्यूम ज़्यादा, ठीक है। तो यहाँ पे लेड की डेंसिटी सबसे ज़्यादा होती है, आप इसको याद कर लीजिए। अब देखिए ये थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये। अगला twenty three number, in the figure given below coefficient of thermal expansion of material A is. Coefficient of thermal expansion क्या होता है, अल्फ़ा होता है, ठीक है, आपने इसको देखा ही होगा, अल्फ़ा को हम थर्मल एक्सपेंशन बोलते हैं। देखिए यहाँ पे एक रॉड है, ठीक है, अगर इसका फ्रेंड्स थर्मल एक्सपेंशन ज़्यादा होगा तो जब आप इसका टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो ये ज़्यादा फैलेगी, और जब आप इसको ठंडा करेंगे तो ज़्यादा सिकड़ेगी, ठीक है। मतलब जो चीज़ गर्म करने पे ज़्यादा फैल जाए और ठंडा करने पे ज़्यादा सिकुड़ जाए उसको बोलते हैं कि इसका थर्मल एक्सपेंशन ज़्यादा है। और यहाँ पे दूसरा रॉड है, इसको आप गर्म कर रहे हैं तो ये ज़्यादा नहीं फैल रही, थोड़ी सी फैल रही है, बस थोड़ी सी लंबाई इसकी बढ़ रही है। और जब आप इसे ठंडा कर रहे हैं तो थोड़ी सी केवल लंबाई घट रही है, मतलब इसका थर्मल एक्सपेंशन कम है। अब आप इस तीनों डायग्राम को ध्यान से देखिए, ठीक है, क्योंकि कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, मैं आपको बता रही हूँ। देखिए यहाँ पे ए है और यहाँ पे बी है, ओके। कोई चीज़ अगर ऐसे और ऐसे है तो इसमें से कौन सी चीज़ लंबी है, ऑब्वियसली नीचे वाली लंबी है, मतलब यहाँ पे बी ज़्यादा फैला है गर्म करने पे। और यहाँ पे देखिए बी ठंडा होने पे ज़्यादा सिकुड़ा है। तो जो चीज़ ज़्यादा फैल रही है और ज़्यादा सिकुड़ रही है उसका थर्मल एक्सपेंशन ज़्यादा होता है, तो मतलब बी का थर्मल एक्सपेंशन ज़्यादा है। ओके, तो इसमें क्वेश्चन में क्या है कि thermal expansion of material A, material A is less, okay, smaller than that of material B, सामग्री बी से कम है। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की तरफ चलते हैं। Rotary compressor are used where quantities are good. देखिए ये एक क्वेश्चन है, इसको आपको ध्यान रखना है। कुछ uh, ये देखिए, एक तो ये पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट वाले कंप्रेशर होते हैं, ऐसा ऐसा करके आपने देखा होगा, ये भी एक कंप्रेशर होता है, इसमें यहाँ पे वॉल्व लगी होती है। जब इस तरह के कंप्रेशर यूज़ करते हैं फ्रेंड्स तो ये इसमें प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, प्रेशर बढ़ जाता है, लेकिन इसमें वॉल्यूम एक बार में कम आ पाता है, मतलब ये कम गैस को का दबाव बढ़ा पाता है, वॉल्यूम कम आता है लेकिन अच्छा खासा दबाव बढ़ा देता है, ठीक है। लेकिन जो ये सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेशर होता है, सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेशर कुछ ऐसा होता है, मैं ऐसे ही रफ डायग्राम बस बना दे रही हूँ, यहाँ पे ब्लेड्स लगी होती हैं, इसमें लगातार फ्लूइड आता रहता है और जाता रहता है, मतलब अच्छा खासा वॉल्यूम इसमें हैंडल हो जाता है, लेकिन जो प्रेशर है वो कम बढ़ पाता है। तो रोटरी कंप्रेशर पूछे या फिर सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेशर पूछे, इसको सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेशर भी बोलते हैं, ठीक है। इसमें वॉल्यूम क्या होगा, पहला क्या है, वेयर क्वांटिटीज़, मतलब वॉल्यूम ज़्यादा, वॉल्यूम ज़्यादा और प्रेशर कम, मतलब लार्ज और लो। ओके, तो ट्वेंटी फोर का ऑप्शन नंबर टू करेक्ट होगा। नेक्स्ट चलते हैं, the flow of turbulent flow if Reynolds number is more than. देखिए यहाँ पे मैंने बोला था रेनॉल्ड फ्लूइड मैकेनिक्स के साइंटिस्ट हैं, इन्होंने फ्लूइड मैकेनिक्स में बहुत बड़ा योगदान दिया है। तो रेनॉल्ड ने डिफाइन किया था कि देखिए रेनॉल्ड नंबर ने ऐसा बोला था कि तेईस सौ नंबर से अगर जो फ्लो है उसकी रिनॉल्ड की वैल्यू जो है वो तेईस सौ से कम आती है तो फ्लो जो होता है वो लैमिनार होता है। ओके, लैमिनार होता है। अगर तेईस सौ से ज़्यादा आती है लेकिन चार हज़ार से कम आती है तो फ्लो जो होता है वो ट्रांजिशन फेज़ में होता है, ट्रांजिशन फेज़ में होता है। और लेमिनार की वैल्यू अगर चार हज़ार से ज़्यादा हो, सॉरी फ्लो की वैल्यू जो चार हज़ार से ज़्यादा होती है तो फ्लो टर्बुलेंट होता है। देखिए इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि Reynolds number is more than four thousand, turbulent के लिए पूछा गया है तो आप यहाँ पे फोर थाउजेंड लिख लीजिए, देख लीजिए। अगर हो सकता है पेपर में आपके लेमिनार के लिए पूछा जाए तो आप तेईस सौ या फिर तेईस सौ कहीं कहीं बुक में दो हज़ार भी लिखा हुआ है तो दो हज़ार हो जाएगा। इसमें टर्बुलेंट पूछा गया है तो टर्बुलेंट का चार हज़ार से ज़्यादा होने पे रेनॉल्ड नंबर की वैल्यू अगर चार हज़ार से ज़्यादा होती है तो फ्लो टर्बुलेंट होता है। ओके, ये क्वेश्चन है। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको बता देती हूँ कि लेमिनार और टर्बुलेंट फ्लो भी क्या होता है, इससे आपको थोड़ा इंटरेस्ट आएगा। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे जो स्मोकिंग करते हैं, ठीक है। तो जब स्मोकिंग करते हैं उसमें तो, तो फ्रेंड्स धुआँ निकलता है। स्टार्टिंग में धुआँ कैसा होता है, बिल्कुल ऐसा स्मूथ स्मूथ स्मूथ, ओके, थोड़ी देर तक एकदम बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में होगा।
इसको हम बोलते हैं लैमिनार। लैमिनार का मतलब जो धुआं है आपका, जो फ्लूइड है वो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में फ्लो हो रहा है अच्छे से, ठीक है। अब ये जब सिगरेट है यहाँ पे, ओके, ये आपका जब धुआं आगे बढ़ेगा तो आप देखेंगे थोड़ी देर बाद गायब हो जाता है, ऐसे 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 अजीब सा हो जाता है। तो ये क्या होता है, ये टर्बुलेंट होता है, मतलब कोई लाइन नहीं बनती, एकदम से बिल्कुल इधर उधर भागम भाग होने लगती है, तो उसको टर्बुलेंट बोलते हैं। और जो ये स्मूथ लाइन में फ्लो होता रहता है इसको हम लैमिनार बोलते हैं, ओके। तो ये लैमिनार फ्लो होता है, ये टर्बुलेंट फ्लो होता है। इसको रिनॉल्ड ने डिफाइंड किया था, रिनॉल्ड ने एक नंबर रेशियो बताया था वैसा ही, और इसकी वैल्यू तेईस सौ से अगर कम होती है तो फ्लो लैमिनार होता है, मतलब फ्लो जो है स्ट्रेट लाइन में होता रहता है, और चार हज़ार से ज़्यादा होने पे फ्लो टर्बुलेंट होता है, मतलब फ्लो एकदम बिल्कुल ऐसे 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 पता नहीं कैसे हो जाता है, <laughs> कैसे भी हो जाता है, बस एक किसी रूट को फॉलो नहीं करता, ओके। तो आप इस कॉन्सेप्ट को भी याद रखिए। चलिए अब आगे चलते हैं फ्रेंड्स। हमारा क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है फ्लूइड मैकेनिक्स से ही है। The viscosity of a fluid in motion is one poise, its velocity will be. देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे फ्लूइड है, इसकी जो ये विस्कोसिटी होती है ना, वो फ्लूइड की प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। अगर यहाँ पे टेम्परेचर कांस्टेंट है, प्रेशर कांस्टेंट है, इन्वायरमेंटल कंडीशन जो है वो कांस्टेंट है, तो विस्कोसिटी फ्लूइड की चेंज नहीं होगी। इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका जो फ्लूइड है वो बह रहा है या फिर रुका हुआ है, उस बात से बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता। इसमें जो चिपचिपापन होता है वो सेम रहेगा, मतलब इस वन पॉइंट ही रहेगा। हाँ, गर्म करते हैं जब हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो इसकी विस्कोसिटी जो होती है कुछ चीज़ों की बढ़ती है, कुछ चीज़ों की घटती है। जैसे आप यहाँ पे यहाँ पे एक, कुछ कुछ भी ले लीजिए, गैस टाइप का कुछ ले लीजिए, ठीक है। और देखिए जब आप इसका टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो ये क्या होता है, गैस के अणु दूर दूर चले जाते हैं, ओके राइट। तो इनकी विस्कोसिटी क्या होती है, घट जाती है। तो वो डिपेंड करता है टेम्परेचर वगैरह बढ़ाने पे फ्रेंड्स वेलोसिटी विस्कोसिटी घटती और बढ़ती है, लेकिन फ्लूइड रुका हो या चल रहा हो इस बात से विस्कोसिटी पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब देखिए यहाँ पे किरचॉफ रूल है, using Kirchhoff rule in a figure given below what is the amount of current in I one. यहाँ पे तीस दिया हुआ है, बीस दिया हुआ है, पंद्रह दिया हुआ है, यहाँ पे पूछा गया है। फ्रेंड्स इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं, जैसे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, उसमें आपको एरो का बहुत ध्यान देना है। देखिए एरो इसमें बाहर की ओर है, मतलब ये बाहर की ओर बीस एम्पियर जा रहा है। इसमें एरो अंदर की ओर है, मतलब ये इधर से इधर आ रहा है। इसमें एरो इधर की ओर है। तो किरचॉफ लॉ ये कहता है कि जो जाने वाली करंट है वो आने वाली करंट है वो बराबर होनी चाहिए। मतलब देखिए पंद्रह एम्पियर जो है वो बाहर निकल रहा है, ये सोर्स है, ठीक है, सोर्स है, यहाँ से पंद्रह एम्पियर बाहर निकल रहा है, मतलब एक साइड आप जाने वाले लिखिए और एक साइड आने वाले लिखिए और दोनों को बराबर कर दीजिए। तीस एम्पियर भी बाहर निकल रहा है, बीस में भी एरो बाहर की तरफ बना हुआ है, है ना, प्लस बीस, और पंद्रह में फ्रेंड्स आने की तरफ, सॉरी यहाँ पे इक्वल्स टू का साइन लगेगा, यहाँ पे पंद्रह इधर अंदर की ओर आ रहा है और I one भी अंदर की ओर आ रहा है, तो जाने वाली और आने वाली को हम लोग बराबर कर देंगे। अब पंद्रह, बीस और तीस को जोड़ दीजिए और यहाँ पे पंद्रह प्लस I one को जोड़ दीजिए, यहाँ से सीधे पंद्रह पंद्रह कैंसिल आउट भी हो जाता है। अब तीस बीस पचास होता है और प्लस I one, मतलब I one की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पचास।
इसमें कुछ नहीं करना है, आप एरो को बहुत ध्यान से देखना है कि कौन सा अंदर की तरफ जा रहा है और कौन सी बाहर की तरफ जा रहा है। जो बाहर की तरफ जा रहा है उसको आप एक साइड रखिए और जो अंदर की तरफ आ रहा है उसको एक साइड रखिए। आने वाली और जाने वाली करंट बराबर होने चाहिए। Question number twenty eight maths का क्वेश्चन है। What is the distance of point of intersection. Point of intersection क्या होता है? जैसे यहाँ पे दो लाइन एक दूसरे को काटती हैं तो इस पॉइंट को हम लोग बोलते हैं पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। ओके, तो देखिए यहाँ पे दो रेखाएं दी गई हैं, two x plus three y equals to six, two x plus three y equals to six और y equals to x plus seven. ये दो इक्वेशन है, इसको हम पहले सॉल्व करेंगे। अब देखिए यहाँ पे है y equals to x plus seven, तो हम इसको इस फॉर्म में बना लेंगे x और y के। तो हम y को इधर ले जाएंगे तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा और सेवन को उधर ले जाएंगे तो यहाँ पे माइनस सेवन हो जाएगा। ठीक है, अब इस फॉर्म में बन गया x minus y equals to minus seven. अब इस पूरे इक्वेशन में आप दो से गुणा कर दीजिए ताकि एक्स एक्स कैंसिल हो जाए। तो दो से हमने यहाँ पे गुणा कर दिया और यहाँ पे सात की जगह फ्रेंड्स हो जाएगा चौदह, सात कैंसिल कर दिया हमने और यहाँ पे माइनस चौदह हो जाएगा। यहाँ पे क्या था, सिक्स था। ओके, अब इसको ऐड कर देते हैं। देखिए घटाव में हमेशा यहाँ पे चिन्ह बदल जाता है। मैंने लास्ट टाइम ही अलजेब्रा पढ़ाया है, कल ही का वीडियो अपलोड है, आप चाहें तो इसको देख सकते हैं। ठीक है, अब minus two x plus two x cancel हो गया, यहाँ पे three y plus two y five y हो गया और छः और चौदह बीस हो गया। ओके, मतलब वाई की वैल्यू यहाँ पे चार आ गई। इस तरह से इक्वेशन को सॉल्व किया जाता है। वाई की वैल्यू चार आ गई। अब तो y की वैल्यू आप किसी भी एक इक्वेशन में रख दीजिए। चलिए हम इसमें रख देते हैं, y equal to x plus seven है, y की वैल्यू हमारी चार आ गई है, मतलब y equals to sorry y की वैल्यू चार है और x प्लस सेवन, तो यहाँ पे x की वैल्यू फ्रेंड्स कितनी आ जाएगी, चार माइनस सात, x की वैल्यू आ जाएगी माइनस तीन, x की वैल्यू कितनी आ गई माइनस तीन और y की वैल्यू आ गई चार। चलिए आगे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अब इसको मैं इरेज कर देती हूँ, इसमें दो चीज़ें ध्यान रखने वाली हैं, x और y की वैल्यू। यहाँ तक x की एक्स की वैल्यू आई है माइनस तीन और y की वैल्यू आई है फोर। अब फ्रेंड्स हमें डिस्टेंस बतानी है ओरिजिन से। देखिए यहाँ पे कुछ है, x की वैल्यू माइनस तीन, मतलब यहाँ पे माइनस तीन होता है, इस साइड एक दो तीन प्लस में होता है और इस साइड माइनस में होता है। y में इधर को प्लस में वैल्यूज़ होती है और यहाँ पे माइनस में होती हैं। ठीक है, तो यहाँ पे माइनस तीन है और y इक्वल्स टू चार यहाँ पे है, तो मतलब तीन और चार कहीं यहाँ पे दो पॉइंट है। और ओरिजिन तो फ्रेंड्स हमेशा जीरो जीरो ही होता है, जीरो जीरो मतलब ये पूछ रहा है जीरो जीरो से ये कितनी दूरी पे है, तो इसका फॉर्मूला होता है अंडर रूट तीन, ये minus three minus three minus zero का whole square plus four minus zero का होल स्क्वायर, मतलब दोनों पॉइंट का को घटा दीजिए और इस तरह से रख लीजिए। आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे नौ प्लस सोलह अंडर रूट में आ जाएगा, मतलब स्क्वायर रूट में पच्चीस आएगा। स्क्वायर रूट में पच्चीस जब इसको बाहर निकालेंगे तो पाँच हो जाएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब आगे देखते हैं। A cannon ball is dropped from a water as it falls. Okay, एक टावर से तोप का गोला गिराया जाता है, जब यह गिरता है तो क्या होता है? पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी में क्या होता है? देखिए पोटेंशियल एनर्जी के लिए मैं बार बार आपको एक ही चीज़ कहूँगी, आप बिल्कुल ध्यान रखिए कि ऊंचाई कितनी है, क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है friends M G H. H क्या है? हाइट है। मतलब कोई चीज़ अगर ज़्यादा ऊंचाई पे है तो उसकी पोटेंशियल वैल्यू ज़्यादा है, और अगर नीचे आ गई, ज़मीन पे आ गई तो पोटेंशियल एनर्जी ज़ीरो हो जाती है। हमने पोटेंशियल एनर्जी ज़ीरो एक क्वेश्चन ऊपर सॉल्व किया है, है ना, तो नीचे ज़मीन पे आ गई तो पोटेंशियल एनर्जी ज़ीरो हो जाती है। यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी सबसे ज़्यादा होती है और यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी सबसे ज़्यादा होती है। और तो फ्रेंड्स यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू सबसे ज़्यादा होती है। जब बॉल धीरे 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 नीचे गिरता है तो सारी पोटेंशियल एनर्जी तो ख़त्म हो जाती है, कम होती रहती है। तो कम होके क्या बनती है? वो बनती है काइनेटिक एनर्जी, ठीक है, क्योंकि इसमें वी वेलोसिटी बढ़ने लगती है तो काइनेटिक एनर्जी बनती है। मतलब जब बॉल गिरता है तो स्टार्टिंग में पोटेंशियल एनर्जी ज़्यादा होती है, लेकिन पोटेंशियल एनर्जी नीचे गिरते समय घटने लगती है। तो पोटेंशियल एनर्जी घटेगी और काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी। तो kinetic energy increases and potential energy decreases. ये वाला सही है, मतलब गतिज ऊर्जा बढ़ती है और स्थितिज ऊर्जा फ्रेंड्स घटती है। जब भी जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आए कि यहाँ से कोई चीज़ नीचे की तरफ गिर रही है, तो जब कोई चीज़ यहाँ पे होती है, बिल्कुल ऊपर के पॉइंट पे होती है, तो उस समय स्थितिज ऊर्जा उसमें सबसे ज़्यादा होती है, क्योंकि ऊंचाई ज़मीन से बहुत ज़्यादा होती है। धीरे धीरे जब वो नीचे गिरने लगती है तो उसकी ऊंचाई ज़मीन से कम होने लगती है, मतलब ऊर्जा भी कम होने लगती है। तो अगर स्थितिज ऊर्जा कम हो रही है तो कुछ तो बढ़ेगा, तो क्या बढ़ता है? गतिज ऊर्जा बढ़ता है, काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी की तरफ, ये भी एनर्जी पे ही लग रहा है। बाई स्ट्रेचिंग एरो, तीर को खींचते हुए उसमें कौन सी ऊर्जा स्थित होती है? यहाँ पे आदमी बना हुआ है और यहाँ पे तीर, धनुष और तीर है, ठीक है। देखिए जब ये तीर को अपनी तरफ खींच रहा है तो इसमें जो है फ्रेंड्स वो पोटेंशियल एनर्जी जो होती है वो इकट्ठा होती है। मुझे नहीं पता इसका BHARAT SKILL पे ऑप्शन क्यू ए करेक्ट दिया हुआ है, गतिज ऊर्जा करेक्ट दिया हुआ है, लेकिन फ्रेंड्स इसका इसमें पोटेंशियल एनर्जी होगा, मैं श्योर हूँ। इवन आप गूगल भी करेंगे तो आप देखेंगे कि ये पोटेंशियल एनर्जी भी इसमें स्टोर होती है, ठीक है। जब ये तीर को छोड़ते हैं ना तो पोटेंशियल एनर्जी कम होने लगती है और वो गतिज ऊर्जा में बदलने लगती है। लेकिन जब इस इस तरीके से पोटेंशियल का मतलब क्या होता है? क्षमता, कार्य करने की क्षमता, ठीक है। मतलब जब हम ये तीर को इकट्ठा कर रहा है तो उसमें पोटेंशियल एनर्जी ही इकट्ठी होती है। ओके, देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की तरफ चलते हैं। With the help of a pulley a person is able to raise a load of five hundred newton through eight meter. He applies a force of ninety five newton on a rope and it pulls and pulls it through sixty four meter. ठीक है, तो इसकी इफिशियंसी बताइए। क्वेश्चन हिंदी में तो पूरा दिया हुआ भी नहीं है। तो इफिशियंसी का फॉर्मूला होता है फ्रेंड्स वर्क आउटपुट अपॉन में वर्क इनपुट, या फिर पावर आउटपुट अपॉन में पावर इनपुट। जो चीज़ें दी रहती है बस वो, बस आउटपुट और इनपुट को ध्यान में रखना है। वर्क हो तो वर्क, नहीं तो पावर हो तो पावर, वो हम देख लेते हैं, ठीक है।
तो देखिए इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बहुत ही टेक्निकल टाइप का है। ये देखिए इस क्वेश्चन में ना एक्चुअली इस तरह से पुली वाली चीज़ की बात हो रही है। जैसे नहीं कुछ क्वेश्चन होते हैं जिसमें बहुत सारी पुली बनी रहती है, आप हम इसको आगे लगाएंगे तो दिख-, देखते हैं कि किस तरह से बनी रहती है। इस तरह से कुछ पुली यहाँ पे बनी रहती है, ओके। फिर यहाँ से पता चला यहाँ से कनेक्ट होगी, फिर यहाँ पे एक और पुली होगी, फिर यहाँ से ऐसे कुछ कनेक्ट होगी और यहाँ पे ये कुछ मास बंधा हुआ है, ठीक है। इसकी वैल्यू इन्होंने पा-, 500 न्यूटन इस क्वेश्चन में दे रखी है। अब देखिए यहाँ पे आप खड़े हैं, ठीक है। अब आप इसको खींच रहे हैं, ठीक है, खींच रहे हैं। कितना खींचा आपने? He applies a force of 95 newton on rope and pulls it through 64 metre. मतलब आपने यहाँ पे 95 न्यूटन का फोर्स अप्लाई किया है और इस रस्सी को आपने कितना खींच लिया है? 64 मीटर तक खींच लिया है। इसकी वजह से ये जो मास है वो कितना ऊपर आया है? ये, अ, 8 मीटर तक ऊपर गया है, ठीक है, ये 8 मीटर तक ऊपर गया है। तो फ्रेंड्स इसमें इनपुट क्या है और आउटपुट क्या है? देखिए ये आपने खींचा है, इनपुट का मतलब जो आप ऊर्जा को ख़त्म करते हैं, अपनी ऊर्जा जो लगाते हैं वो इनपुट, जितना आप देते हैं, ठीक है। आउटपुट मतलब जो आपको मिलता है, ठीक है। तो फ्रिक्वेंसी एफिशिएंसी जो होती है वो इन दोनों का रेशियो होती है। तो यहाँ पे नीचे करते हैं, देखिए एफिशिएंसी हो जाएगी, वर्क आउटपुट कितना है यहाँ पे, आउटपुट हमें ये पाँच सौ इंटू आठ जो मिल रहा है, ओके। इनपुट हमने कितना दिया था, 64 मीटर हमने खींचा था, 95 न्यूटन का फोर्स लगाया था, ओके। अब इसको काटते हैं, आठ आठे चौंसठ, यहाँ पे आठ आ गया। अब इसको पाँच से काटते हैं, यहाँ पे सौ हो जाएगा। इसको पाँच से काटेंगे तो पाँच एकम पाँच और पाँच नौ पैंतालीस, उन्नीस हो जाएगा। मतलब ये सौ बटे उन्नीस, उन्नीस अट्ठे नाइनटीन इंटू एट होता है one fifty two, okay, one fifty two. अब इसको डिवाइड कर दीजिए तो आपका आ जाएगा point six five seven, zero point six five seven. तो मतलब इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पे है पॉइंट सिक्स five सेवन, मतलब सिक्स five सेवन और एट, ये वाला आंसर सही है। इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बहुत ही थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट था और कॉन्सेप्चुअल भी था। इवन इसकी तो हिंदी में लैंग्वेज पूरा क्वेश्चन लिखा भी नहीं है, तो इसको समझने में थोड़ा आपको टाइम लगेगा, लेकिन आप परेशान मत होइए। मैं इसके बाद अभी मैं level वन का क्वेश्चन सॉल्व कर रही हूँ, उसके बाद मैं level टू और level थ्री भी सॉल्व करूँगी अगर आपकी डिमांड होती है तो। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की तरफ चलते हैं। थर्टी टू है, ये कैपेसिटर है, ठीक है, ये तो हम जानते हैं कि कैपेसिटर को हम ऐसे बनाते हैं। तो इसका किस पे डिपेंड करता है कैपेसिटेंस, ये क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो इस प्लेट का एरिया कितना है इस पे भी डिपेंड करता है, और इन दोनों के प्लेट के बीच की दूरी कितनी है उस पे भी डिपेंड करता है, और साथ ही साथ डाई इलेक्ट्रिक, जो प्रयोग किया गया उस पे भी डिपेंड करता है। मतलब ये सब पे डिपेंड करता है कैपेसिटेंस, ओके। अगला क्वेश्चन है, what happens to the strength of electromagnet as you add more coils around it, ठीक है। मतलब अगर यहाँ पे कॉइल्स लगे होते हैं ना, यहाँ पे कोर होता है, ओके, तो पूछ रहे हैं कि इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इफेक्ट का क्या होगा। ऑब्वियसली ये बढ़ेगा। अगर आप यहाँ पे कम कॉयल रखे हैं और दूसरे में आप यहाँ पे नंबर ऑफ कॉयल ज़्यादा बढ़ा देंगे, पास पास कर देंगे, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इफेक्ट ऑब्वियसली बढ़ेगा। तो इसका आंसर हो जाएगा इट इंक्रीजेज।
German silver contains. Friends ये तो बिल्कुल याद करने वाला क्वेश्चन है, इसमें कोई कॉन्सेप्ट है नहीं, तो इसका आंसर फोर है, nickel, zinc and copper. Okay, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of these stress can also be known as hoop stress. ठीक है, हुप तनाव के रूप में फ्रेंड्स हम सरकमफ्रेंशियल स्ट्रेस को जानते हैं। ये क्वेश्चन भी आपको याद ही रखना है, सरकम सरकमफ्रेंशियल स्ट्रेस सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, ये हमारा इसका लास्ट क्वेश्चन है friends. What is the most likely to happen when the switch is closed. इसका डायग्राम आगे है, ये इसका डायग्राम है। देखिए जब स्विच क्लोज होगा ना तो ये क्या है, ये हमारी बेसिकली किल नहीं है, ये हमारे लिए आयरन कोर है, ठीक है, और इस पर ये वाइंडिंग है, जो वायर लपेटी गई है वाइंडिंग है। जब जब भी इस तरह का मैकेनिज्म होता है तो इसमें क्या होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है। ये तो बेसिक कॉन्सेप्ट है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होने का, तो इसका ऑप्शन ये सही है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जो है होता है प्रोड्यूस होता है, चुंबकीय क्षेत्र तैयार किया जाना जाता है। फ्रेंड्स तो ये इसका level वन था BHARAT SKILL पे जो पीडीएफ पड़ी है। इसके बाद अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है और आपको लगता है कि मुझे level टू, थ्री और फोर भी बनाना चाहिए, तो मैं level टू, थ्री और फोर बना करके ही इस सीरीज़ को ख़त्म करूँगी। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो फ्रेंड्स तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you friends.